नमस्कार NBC24 देख रहे आप मैं हूँ आपके स्ताथ विशेक लोकास्ता का महापर्व छट पुजा बिहार का सबसे परमुख पर्वमाना जाता है और जिसको लेकर तयारिया पुड़े जोरो सोरो पर है बता दे आपको कि लगतार बिहार से बाहर रहने वाले लोग बिहार लोट के आ रहे हैं जिसको लेकर रेलवे ने एस्पेसल ट्रेन चलाने की सुचना है वो दी है 124 ट्रेन जो है रेलवे के तरब से चलाई जाएगी तमाम अनेक जगों से बिहार आने के लिए यह बरी ख़बर आपको हम बता रहे हैं बता दे आपको कि रेलवे ने जो है गया दानापूर पटना और पाटली पुत्रा तक आने और जाने वाली पुजा एस्पेसल ट्रेनों के समय और दिनांग इस परकार जो है बता दिये है वहीं ट्रेन नंबर जो है 04466 है और दिल्ली से पटना आने के लिए 27 और 29 अक्टूबर को जो है 23 बचकर 10 मिनट यानि कि 11 बचकर 10 मिनट तक ट्रेन नंबर 04065 पटना दिल्ली एक्सप्रेस जो है वो चलेगी वही 26 28 और 30 अक्टूबर को जो है 4 बचकर 50 मिनट तरक ट्रेन जो है वो चलानी के शुरुवाद जो है वो की है वहीं परिचालंज शुरू किया है बता दें कि पूर्व मध्य रेल के मुख जंशपर्क पतादिकारी के अनुशार जो है सुचना जारी किया गया है और कहा गया है कि 124 अस्पेसल ट्रेन चलेगी जहां पाठली पर 24 पूजा है स्पेसल ट्रेन का परिचालन होगा वहीं रेल्वे का 124 ट्रेन जो है होने का उद्देश यात्रियों को लेकर है वहीं सुभिदा मुहिया करवाया जाएगा रेल्वे के तरप से बता दे कि गया दानापूर पतना और पाठली पुतर तक आने और जाने वाल टक चलेगी ट्रेन नंबर 04065 पतना दिल्ली और 26-28 तारीक चलेगी और 30 अक्टूबर को जो है चार बचकर 50 मिनट से खुर तक खुलेगी तो वहीं ट्रेन को लेकर जो है 124 ट्रेन चलेगी और बिहार से बाहर रहने वाले लोग जो है बिहार आना चाते है छट पुजा को मुख्य पर्व है और जिसको लेकर बिहार के बाहर जो लोग रहते हैं वो बिहार आ रहे हैं और आने जाने में दिक्कत नहीं हो इसको देखते हुए रेलवे ने सूचना जारी कि 124 ट्रेन चलाने की जो बाते है रेलवे के तरफ से कही गई है अधिकारी रेलवे के उन्हो अब इस ट्रेंज चलेगी सबसे जादा जो है बिहार लोग लोट के आते हैं वापस क्योंकि बिहार में सबसे ज्यादा शट फुजा मनाया जाता है फिलाल इस ख़बर में इतना ही और भी तमाम ख़बरों के लिए बनड़ाय अन्बीसी 24 के साथ माने चैनल को सब्साइब क बेच को लाइक करें बहुत बद भाद थे नहीं